बॉलीवुड की एक Actress की वीडियो काफी वायरल हो रही है। इस वीडियो के वायरल होने के पीछे कई सारे कारण हैं। सबसे पहला कारण तो इस पूरे वीडियो में थ्रू आउट ये Actress फूट फूट कर रोती नजर आ रही है और बहुत सारे मुद्दों पर शिकायत करते नजर आ रही है। और इसी बीच इस Actress ने पीएम नरेंद्र Modi को ये तक कहा है कि शर्म आनी चाहिए Modi जी आपको। ये Actress और कोई नहीं बल्कि पायल रोहतगी है। पायल रोहतगी की अक्सर वीडियोस डिस्कशन का हिस्सा रहती है। कुछ लोग जहां पायल रोहतगी का जो स्टाइल है बात करने का, जो मुद्दों पर वो बेबाकी से बात करती है, उसे पसंद करते हैं। वहीं कुछ लोगों का मानना है कि पायल रोहतगी और kangana ranaut में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों ही नफरत फैलाने का काम करती है। कल kangana ranaut की वीडियो सामने आई थी, वो भी वीडियो में रो रही थी और कह रही थी कि बंगाल की हालत देखकर रोना आता है कि हिंदुओं के साथ क्या कुछ नहीं हो रहा है, घर जलाए जा रहे हैं, महिलाओं की इज्जत लूटी जा रही है, ये सब नहीं देखा जाता है, हिंदू जनता के साथ इस तरह से कैसे बर्ताव हो रहा है। और इसी मुद्दे पर पायल रोहतगी ने बात की है। इस वीडियो में पायल रोहतगी कहती नजर आती है कि जो लोग Modi जी को सपोर्ट करते हैं उन लोगों को मरना पड़ रहा है, उन लोगों के घर जलाए जा रहे हैं, उन लोगों की महिलाओं के साथ बलात्कार हो रहा है। और ये सब किस लिए? क्योंकि वो Modi के सपोर्टर्स हैं। Modi जी आपको शर्म आनी चाहिए, आपकी जनता के साथ इतना कुछ हो रहा है और आप चुप हैं। पायल रोहतगी ने यह भी कहा कि अगर इसी तरह से चलता रहा तो ये दिन दूर नहीं जब बंगाल में वही हालात हो जाएंगे जो गोधरा में हुआ था। हिंदू मुस्लिम की लड़ाई में बहुत लोगों के खून बह गए थे और यही कुछ हालात बंगाल के होते दिख रहे हैं, जिस तरह से हिंदू जनता पर वहां पर अटैक हो रहा है। पायल रोहतगी ने अपने इस वीडियो में कंगना की भी सपोर्ट की है। उन्होंने कहा है कि kangana ranaut ने जो कुछ भी कहा या जो कुछ भी वो कहती थी गलत नहीं कहती थी, लेकिन उसके बावजूद उनकी बात दबाई गई। इस वीडियो में पायल रोहतगी ने सोनू सूद का भी नाम लिया है। वो कहती हैं कि सोनू सूद ऑक्सीजन की बात करते हैं, बेड्स की बात करते हैं, लोगों की मदद की बात करते हैं, तो फिर उनके बारे में सब लोग बात करते हैं, सब उनकी वाहवाही करते हैं। लेकिन अगर kangana ranaut बंगाल के बारे में बात करती है या पायल रोहतगी बंगाल के बारे में बात करती है तो उन्हें चुप करवाया जाता है। इस पूरे वीडियो में पायल रोहतगी फूट फूट कर रोई है। उन्होंने कहा है कि sushant singh rajput के टाइम पर भी मेरा यही हाल हुआ था, लेकिन इस बार मैं बहुत ज़्यादा टूट गई हूँ। लोगों को जिस तरीके से मैंने मरते हुए देखा है, रोहित सरदाना को भी उन्होंने नाम लिया कि जिस तरह से हमारी देश की यंग जनता मर रही है वो वाकई में चिंताजनक है और इसके लिए जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र Modi है। उन्होंने ये भी कहा कि पीएम Modi को इस सिचुएशन के बारे में अब लोगों को सफाई देनी पड़ेगी। पहली बार नहीं है जब पायल रोहतगी का कोई वीडियो चर्चा का विषय बना हो, उनके अक्सर वीडियो चर्चा के विषय ही बनते हैं। और जहां तक बात है पायल रोहतगी की, तो कंगना और दोनों में एक चीज़ सेम है कि दोनों के ट्विटर अकाउंट्स को सस्पेंड कर दिया गया।